नश्कार मैं हूँ मुखेसरा और आप देख रहे हैं सार बेनियुश रुख करते हैं आज की प्रमुख खबरों की तरह उत्तर परदेश के देवरिया में हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा पार्टी के परदेश सद्यक्षा नवाप के देवरिया आगमन पर कारेकरताओं मैं काफी जोज देखने को मिला सभी कारिकरताओं ने इनका जोरदार तरीके से स्वागत किया जिसे प्रदे सद्यक्ष सानवाब काफी गदगद दिखे और अपने स्वागत समारों में प्रत्रकारों से बात करते हुए शानवाज ने कहा कि राष्टी अधिक्ष महोदे ने हमें जो जीमेदारी सोपी है उस जीमेदारी को मैं पूरी निष्ठा लगन से निभाओंगा मैं अपनी पार्टी के सभी कारिकरताओं को धन्यवाद देता हूँ कि आपने मुझ पर विश्वास जताया मैं आप सभी को विश्वास दिलाता हूँ कि आपके मान सम्मान के रक्षा के लिए सदे अत्यत पर रहूँगा आपको आवाम पार्टी ने उत्तर प्रदिश का अध्यत चुना है आप कैसा महसूस कर रहे हैं और आप इस जिम्मेदारी को कैसे निभाएंगे बड़े अच्छे तरीके से मैं इसको निभाएंगे और हर गरीव हर जन्ता के पास जाजाए कि मैं मिलेंगे और सब के दुख सुख में मैं हागी होंगे और सबसे सब की समस्या को मैं हल करूँ दो जार बाइस के चुनाव में आपकी पार्टी उत्तर परदेश में चुनाव लड़ने जा रही है किन की मुद्धों पर पार्टी आपकी चुनाव लड़ने जा रही है मुअं हो था भर देश में हमारी पार्टी जो है गरीपों की असाहाई की देरोज़गाँ में ओ había और गाओं के तमाम सम्मसयाहों को देखते हूए लोbartी इसमें ज़्यादा-ज़्यादा महनभ करे जिया है इसके गरें फेर चानर Japan mois कि अभी यूपी बे इलएक्सन जो है बिल्कुल करीब है और सारी पार्टिया एक दूसरी पार्टी से गढवन्न कर रही है आपकी पार्टी क्या क्या स्टेंट है आप किस पार्टी के साथ गढवन्न कर रहा है अगर बीच में अगर किसी पाल्टी से गट बंदल हो गया तो उतने ही सीट पर लो चुनाव लड़ेंगे मेरे ये रष्या तो किसी पीड़ेंगे जीका में काणारीं वब बंदल